Bahubali 3 Bahubali का अगला भाग आखिरकार घोषित हो गया और ये हर भारतीय का सपना सच हो गया। यकीनन अब तक की सबसे अधिक एक्शन से भरपूर फिल्मों में से एक बाहुबली पहली दूसरी फिल्म ने दर्शकों को शुरू से अंत तक अपनी सीट से बांधे रखा है। आइकॉनिक फाइट सीक्वेंस से लेकर जबड़ा छोड़ने वाले दृश्यों तक bahubali 3 सभी फिल्म प्रेमियों को अवश्य देखना चाहिए। लेकिन अगर आप अभी भी सुनिश्चित नहीं हैं कि आपको जाकर इसे देखना चाहिए, तो यहाँ वह सब कुछ है जो आपको अपने लिए तय करने के लिए जानना चाहिए। Bahubali 3 की कहानी एक आदमी जो 100 आदमियों को मार सकता है वह एक नायक हो सकता है, लेकिन एक आदमी जो कम से कम एक जीवन बचा सकता है वही भगवान है। बाहुबली उपरोक्त पंक्तियों के सार पर आधारित है। शिवुडु Prabhas राज्य का वास्तविक उत्तराधिकारी है जिसे माहिष्मती के नाम से जाना जाता है, लेकिन दुर्भाग्य से वह विभिन्न आंतरिक साजिशों का शिकार हो जाता है। लेकिन सौभाग्य से शिवगामी राम्या कृष्ण उसे क्रूर हाथों से बचाती है। बाद में वह पहाड़ियों पर एक जनजाति द्वारा पाला जाता है। बाहुबली एक सुंदर युवक के रूप में बड़े होने के बाद शिवुडु अवंतिका तमन्ना की ओर आकर्षित हो जाता है। अच्छा, ये अवंतिका कौन है? वह भल्लाल देव राणा द्वारा शासित एक राज्य की विद्रोही है। उसे वास्तव में एक गुरिल्ला विद्रोही समूह के रूप में दिखाया गया है जो भल्लाल देव द्वारा शासित राज्य के अत्याचारों के खिलाफ लड़ता है। अवंतिका का मुख्य लक्ष्य देवसेना अनुष्का को भल्लाल देव के हाथों से बचाना है। शिवुडु, जिसे अवंतिका से प्यार हो जाता है, देवसेना को बचाने की जिम्मेदारी लेता है। वह उस राज्य की यात्रा करता है जहां देवसेना को गुलाम और प्रताड़ित किया जा रहा है। उसके आश्चर्य के लिए जिस क्षण लोग उसे उस राज्य में देखते हैं वे उसे बाहुबली कहते हैं। वह इस बात से अनजान हो जाता है कि लोग उसे भगवान की तरह क्यों मान रहे हैं और शिवुडु देवसेन को बचाता है और कटप्पा सत्यराज से मिलने के बाद शिवुडु को बाहुबली के बारे में पता चलता है और उसके और भल्लाल देव के बीच दुश्मनी क्यों है। बाकी को स्क्रीन पर देखना होगा। बाहुबली के प्रशंसक ये जानने के लिए इस लेख को पढ़ सकते हैं कि फिल्म bahubali 3 कब रिलीज होने वाली है। Bahubali 3 की रिलीज की तारीख बहुप्रतीक्षित है, इसलिए पाठक जल्द से जल्द जानना चाहेंगे।
हाँ, हमारा मनोरंजन करने के लिए हिट फिल्म वापस आ रही है। जिन लोगों ने सोचा था कि bahubali 3 होगी, bahubali 3 की रिलीज डेट के बारे में अच्छी खबर यहाँ दी गई है। दर्शकों के बीच उत्सुकता पैदा करने के लिए हिंदी में bahubali का ट्रेलर जारी किया गया था। अब आप उत्साह का हिस्सा बन सकते हैं और थिएटर पर फिल्म देखने के बाद देख सकते हैं। कई लोग bahubali 3 फिल्म की रिलीज डेट का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। फिल्म लोकप्रिय है और अब तक सफल रही है। निर्देशक SS Rajamouli ने फिल्म के दो भाग पूरे कर लिए हैं। तो bahubali 3 रिलीज की तारीख क्या है? यहाँ आप भारत में bahubali 3 की रिलीज की तारीख, bahubali 3 की रिलीज की तारीख हिंदी में और bahubali 3 की ट्रेलर का पता लगा सकते हैं। bahubali 3 2023 में रिलीज होगी। bahubali 3 ओटीटी रिलीज की तारीख बहुप्रतीक्षित bahubali 3 नेटफ्लिक्स और अमेजन प्राइम जैसे ओटीटी प्लेटफॉर्म पर रिलीज होने के लिए तैयार है। ये फिल्म सिनेमा घरों में रिलीज होने के बाद ओटीटी पर रिलीज होगी। सिनेमा की रिलीज और ऑनलाइन रिलीज में दो से तीन महीने की देरी होगी। ये महाकाव्य फिल्म SS Rajamouli द्वारा निर्देशित है और इसमें Prabhas, Tamannah, Anushka Shetty, राम्या कृष्णन और सत्यराज प्रमुख भूमिकाओं में हैं। आधिकारिक वेबसाइट और सोशल मीडिया चैनलों पर ट्रेलर, अपडेट और अधिक जानकारी के लिए नजर रखें। इस बीच पहले की दो bahubali फिल्में bahubali द बिगिनिंग और bahubali 2 द कंक्लूजन देखना सुनिश्चित करें। उत्साह व्याप्त है क्योंकि बहुप्रतीक्षित bahubali 3 जल्द ही 2023 में रिलीज होगी। SS Rajamouli द्वारा निर्देशित ये पीरियड ड्रामा फिल्म महाकाव्य कहानी पर आधारित है। त्रयी के पहले दो भाग bahubali द बिगिनिंग और bahubali द कंक्लूजन समीक्षकों द्वारा प्रशंसित थे और दोनों बॉक्स ऑफिस पर हिट हुए। इसलिए फिनाले के लिए उम्मीदें बहुत अधिक हैं, जो निश्चित रूप से एक और बम्पर दर्शकों की संख्या लाएगी। यहाँ आपको bahubali 3 की रिलीज की तारीख के बारे में जानने की जरूरत है। bahubali फिल्म न केवल भारत में बल्कि पूरी दुनिया में एक बड़ी सफलता थी। लोगों ने वास्तव में पात्रों और उनकी कहानियों का आनंद लिया है। Prabhas, Anushka Shetty, राणा दग्गुबाती, तमन्ना, रम्या कृष्णन, सत्यराज और कई अन्य कलाकारों सहित शो के कलाकारों ने एक अद्भुत काम किया और मुझे लगा कि दोनों सीजन बहुत सराहनीय हैं। फिल्म को पहले ही दर्शकों और आलोचकों से मिली-जुली प्रतिक्रिया मिली है। कुछ ने दृश्यों की प्रशंसा की है, जबकि अन्य ने फिल्म को अतिशीर्ष और घिसा-पिटा पाया है। आपका रुख कुछ भी हो, हम सभी एक बात पर सहमत।